बैंकों के एटियम में कैश ट्रिप्लिंग करने वाली कंपनी लोजी कैश सुलूशन प्राविट लिमिटेट में अपने दो करमचारी पर 30,35,000 रुपे के गबन का रुप लगा है ये दोनों करमचारी की बढ़वानी थाना में शिकायत की गई फिलाल पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है दोनों करमचारी राज भाफसार वह महेश छे साथ वर्शो से कंपनी में काम कर रहे हैं कंपनी के इन दौर से टीम लीडर अंकिर शर्मा जो बढ़वानी श्वेतर देखते हैं उन्होंने शिकायत दर्श कराई है कि एटियम से कैश रिमूविंग के दौरान कुल 14 एटियम में से 5 एटियम से कुल 63,35,000 रुपे कम पाए गए जिसकी रिफिलिंग ये दोनों करमचारी कर रहे थे और जब इन दोनों करमचारी को पूछताच करने के लिए कंपनी के अधिकारियों ने संपर्क किया तो दोनों ने कोई संपर्क नहीं किया वो बुलाय जाने पर कोई प्रती उत्तर भी नहीं दिया वहीं इस मामले पर राज भावसार ने बताया कि जनवरी 2019 में वह अंजड में एटियम में रीफिलिंग ली गया था इस जोरान उसके पास करीब 68 लाक रुपए केश थे लेकिन वह बैग एटियम के बाहर भूल कर गाड़ी में सवार होकर निकल गया याद आने पर जो वह वापस आया तो वहाँ बैग ही नहीं था जिसकी जुआनकारी उसने इंदौर हैड ओफिस में दी थी बहराल इस पूरे मामले पर थाना प्रभारी राजेश यादव ने बताए कि समन्द में शुकायत मिली है और जाँ चुपरांत इसमें वैदानी कारिवही की जुएगी आरोब जो लगा है वो मैंने इसके पहले जब मेरे साथ ये काम हुआ था जनवरी 2019 में तो मैंने इस बारे में कंपणी के जो अधिकारी है हमारे एड आफिस इंदौर में उनको इस बारे में मैंने सुचना देदी थी और मैंने उनको ये बता दिया था कि सर्व मैं इस तरह अधिकारा से इंड़ गया था और वहां पर मेरे पास परीबन 68 अर्शाट लाक रुपे जो लूडिंग के लिए केस था एटी एंपे लिए रिफिलिंग के लिए वो केस था वो बेग मैंने जो है एक जगा रखा था एटीन के पास में जब्चली हुआ यह था कि गाडी जो सब्सक्राइब करें लगा हुआ था इस तरह से छट्जा लगा हुआ था तो मैं वहां जाके खड़ा हो गया और बेग मैंने वहां पर रख गया और कुछ 15-20 सेकेंड के बाद जैसी राइवर आया तो मैं उठा और डिरेक्ट चले गया और मैं को ध्यान नहीं रहा कि वहां अबुद करना करना है पो करना पड़ेगा पूरा इस तरह से में अक्यला मीडिंग पर गया था और महां पी मेरे साथ यह हो गया तो कंपनी में कहा कि यह सारा के शापू पे करना पड़ेगा मैं दर गया था